नमस्कार दोस्तों एक और वीडियो के साथ मैं फंद्यार्टी अपका स्वागत करता हूँ भारत के हिमाला के वादियों में बसा छोटा लिकीत खुपसुरत और सुन्दर राज्य है उत्राखंड उत्राखंड में बहुत सारे तिर्त अस्तान है इसलिए इस राज्यों को हरे भूमियां देव भूल भी कहा जाता है इसी राज्य में हरिद्वार एक पवित्र नगरी है वैशे पुरा हरिद्वार भूमने लायक है यहां बहुत सारे मंदीर और गंगा के किनारे पवित्र घाट मौजुद है लेकिन पुरे हरिद्वार में एक सबसे बड़ा भगवान श्यूज का मंदीर है दक्षेश्वर महदेव कन्खल यह मंदीर श्यूज भक्तों के लिए भक्ती और आस्ता की एक पवित्र जगव है भगवान श्यूज का यह मंदीर सती के पिता राजा दक्ष प्रजापती के नाम पर है इस मंदीर को रानी दनकवर द्वारा अठासो दस इस्यूज में बनाया गया था तथा 1962 में इस मंदीर का पुनद निर्मान के आ गया था दोस्तों परानी कदा के अनुसार राजा दक्ष प्रजापती भगवान प्रहमाज के पुत्र थी और सती के पिता थी सती भगवान शिव की प्रथम पत्नी थी राजा दक्ष ने यहां ववे यतने का आयुजन किया था सभी देवी देवताओं, रुशियों और संतों को अमंत्रित किया लेकिन इस यतने के लिए भगवान शिव को अमंत्रित नहीं किया था इसी घटना से सती ने अपमानित महसुष किया उने लगा राजा दक्ष ने भगवान शिव का अपमान किया तो सती ने यतन की आगनी में कुद कर अपने प्रान त्याग दिये इससे भगवान शिव प्रोधित हुए और भगवान शिव ने अपने आर्द देवता विर्बद्र बद्र काली और शिव गुनों को कंखल युद्ध के लिए वेजा विर्बद्र ने राजा दक्ष का सर काट लिया सभी देवताओं के अनुरत करने पर भगवान शिव ने राजा दक्ष को जिवन दान दिया और उस पर पक्रे का शिर लगा दिया राजा दक्ष को अपनी गलती का एहसास हो गया और उन्होंने भगवान शिव की शमा माँगी तो भगवान शिव ने गोशना की हर साल सावन के महिने में भगवान शिव कंखल में न्युमास करेंगे यद्नेपुंट के स्थान पर दक्षिश्व और माहदेव का मंदिर बनाया गया था जो मंदीर आप देख रहे हैं दक्षेशोर महादियों मंदीर के पास गंगा के नारे दक्ष भाठे चांशु भक्त गंगा में श्नात करके अगवान्शु का दर्शन करके अनन्द प्राप्त करते हैं दोस्तों आपने वीडियो पुरा देखा पिशले मैं आपका धन्यवाद करता हूँ नमस्ते